Hello everyone, this is Akshay and welcome back to my YouTube channel आज का वीडियो होने वाला है बैक वर्काउट का जिसमें आज हम बैक का वर्काउट करेंगे बैक का वर्काउट करने के लिए हमार कुपमेंड सी बैक का वर्काउट करेंगे यह बिंग्नर्स के लिए होने वाला है तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं आज करेंगे लिए आपको कोई भी ऐसी प्लेस चाहिए ऐसा सर्पेस चाहिए चाहिए जिसमें आप तंग सबें ठीक है जैसे कि कोई भी रैक हो सकता है अल्मीरा हो सकता है डोर्स हो सकते आपके लेकर पुलफ्स करने में सबसे बड़ी बात है कि यह रहती है कि मुस्टी लोगों से पुलफ्स होते नहीं है जिनका हैवी वेट है जिनों मैं नहीं किया अजिसमें पुलफ्स होते नहीं है तो उनको क्या करना चाहिए उनके पास क्या अल्टर्नेट है तो हम वह भी देखेंगे जली स्टाट करते हैं यहाँ पर मैंने अपनी नीज को बेंड किया है जो कि मुझे है तो आप को ब्लॉफ्स करने में कोई थिक्कत होते हैं तो आप इसको एक बार ट्राइब कर सकते हैं इस आपके पास कोई भी रैक नहीं है प्लॉफ्स करने के लिए तो आप डूस को कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं इस गुट बी अबर अल्टरनेटिव प्लॉफ्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी बॉड़ी को बेंड किया हुआ है इस एक्चुल एक चिनब पर आप मेक्शोर करें कि आप एक कर बना के चिनब को करें जैसे कि आपका मैक्सिमम लूट आपकी बैक पर आए अब जो मारी ने अच्साइज होने वाली है वह होने वाले है डम लोगे डम लोगे लिए हमें सिर्फ इस पिलर और यह इत की मतलब से इसको करेंगे अब डम लोग करते कैसे खेंटें लम लोग इस तरही के से आपने पैर को इसमें टेकाएंगे बट हां मेक्शुर कि आप इसको रेस्टामद कुलियो है रेस्प नचरिमना इस तरीके से ना तो खिलने शोникиकндल हो व्लिए में पैर को इस तरीके से ना पेंगे डम रखके अपने ने हमें अपना रखा प्सको आल्पू को आप साइज हमें जो हवे हमारा ऑता है एल बो कशा जो है जहां तक ही जा र रहेगा वह अप रहेगा ठीक है तो हम इसको इस तरीके से यह टंबल की मदद से इट की मदद से इसको करने वाले हैं तो हमारे चैस्ट अप रहेगा अब हम इसको स्टार्ट करें तो हमको पूरा नीचे लेके पूरा उपर तक नहीं जाना है ठीक है वोसी लोग यहीं करते हैं और यह बहुत कलाते हैं इस आपका ठीक है तुझा मांसल टेंसर रहता है वोग डिलीज आजाता है तो इसलिए हमें इन बात का याद रहाएं बैक की मसल्ट होती पुका सब्सक्राइब करते हैं कि जिसमें आपको उप ख़ी सकते हैं तो सब्सक्रा गवार में ज्वरेश घ्लक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो चलिए हम देखते हैं हम जब हमने पोजीशन अपनी सेट कर ली तो हमें ये इस पोजीशन में अब हमारा हैंड है ते सब्सक्राइब हमारा एल्बॉफ स्टेट लेह डोगा शोल्डर की पूजिशन न्याएंजा हमे पूस्ना ऊदर्श पैस्पेस हो peas तो यह तो हमैंने इस तरीक संसे लिए जाएंगे ले द्सको घब है मैं दो आपा शुल्डर नीचे नहीं आना चाहिए ठीक प्षूंडर आमीशा इस तरीके से साथ रहे हैं पोसिशन आप आलका साथ बैक को बै करें उला हाथ बिले आपका जो रहेगा रहा कर बैक में रहें को नीचे करेंगे चैस्ट पोजिशियं इस तरीके से लोगे कि टेंग तरफ दो पब्लिए अपने आप टिकने मिश न्यूंन वाइंड तीक टेक्री ट वे इसका subscribe सब्सक्राइब के लिए अपने एल्बो को हलका सा बेंट करें सकते हैं कि आपको एक कमफ़टीबल पूजीशन सैट होगा है यह हमारा डंबल होगा है इसके भी हम तीन सैट करेंगे एक बात और यहां पर हम बहुत कंसिस्टेंट वेट ले रहे हैं ठीक है हमारा बेट कॉंस् या 8 वलब ऐसे कोई रिपिटीशन एठीक है आप अगर चाहें तो कंस्टेंट रेपिटीशन बेले से र कॉंस्टेंट रॉटीशन में भी आप ले सकते हैं इस याप 15 15 15 के तीन से लगा सकते हैं 2020 कि लगा सकते हैं वह आप क्यों पर डिपेंड करता है अगर आपको बहुत यहां पर मारे जो नेक्स एक्साइज होने वाली है वोने वाली है बैंड ओवर के बेंड वर हम यहां पर डंबल से लगाई है मतलब इट से लाइगे जो आए तो इसके लिए हमाने कुछ लिए सिप्ट वी टोगी जरूती होगी तो चलिए अप स्को स्टार्ट करते हैं इसका अपने चेस्ट पर करने महीं अपने भी लोग दया थे। ऑन घ्रूर बनाते हो एक प्रूस्ट करते होई वह दो जाएगे किने में तो पॉजीशन हमारी कुछ इस तरीके की रहेंगे ठीक नहीं आपको ज्यादा होना थे नहीं आप दिल्कु लिग दूमने से स्टेय रही है सबसे पहले आप अपनी बेंट करेंगे ठीक है नीबेंट करने के साथ साथ आप जब ना लोगर बैक है इसको नीचे लेके आएंगे लोगर बैक में कर बनाएंगे और अपना चैस्ट अप फिर हमारी पोजिशन कुछ इस तरीके की रहेंगी ठीक है अब हम जो हमारी ये है थे अब फोड़ा सा तक कि अब मैंसको ऑष्ट इस तरीके से लेकर जाना है कि अच्छे सपना ध्यान में अकि यह वेजिस्ट आपका अप रहे कि अप सबसे बड़ी बात आपको पनी बैक में मूवमेंट नी लाने कि आफ ऐसे हो रहे हैं या परहर आप स्ट्रेट हो रह जाते हैं ठीक है बोनी रहें पॉस्चर एक्दम सैट रहेगा ठीक है पॉस्चर आप का मेशा ऐसा ही रहेगा ठीक है फिर आपको इसमें इस तरीके से रिप्यूटेशन करना चालू बनना पड़ेगी ऑप निए तो यह थी हमारी बैक की लास स्थ आज हम ने चार एक्सर यसकबार करें आप इन से स्टार करेंगे तब फिर हम इसको आगे और लेकर जाएंगे ठीक है फरतर जब हम थोड़ा हैपी एक्सथाई में भी चेंज करेंगे और मैं बात वही है कि मैं आपको बता दूं कि हमारी जो बैक की मसल रहती है वह हमें विजिबल नहीं रहती है ठीक है तो आपको कभी ये पता भी नि buenas are चब तक आप उसको थोड़ा बहुत ग्रोव नहीं कर लेंगे ठीक है आपको अमाइशा यही लगेगा कि थूँआ यह तो बस वैसा है कि हमें अगर हलका बहुत पेंड भी उता है बादी में भी सोन्नेर्स होती है तो उसका मतलब यह नहीं है कि आप गलाति कर लेंगे अगर आप इन चीजों को चीनप क्योंकि अलग मसल टार्गेट करता है कि मैं बहुत बड़ा मसल गृट है ठीक है तो मेरा यह कहना होगा कि जिससे पुलप्स बनते हैं तो फुलप्स करें तो फीछ नहीं लगाते बनते हैं तो इस तो ट्रिश एक तो थेक्ष एक पर वाचिटियो और आप को वीडियो पसंद आए और आपको वीडियो से पसंद आए तो प्लीज लाइक बटन को प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब परें थैंक यू